संसद में कल सुरक्षा में हुई चूक मामले आज लोकसभा और राज्यसभा में दिन भर हंगामा होता रहा और हंगामा करने वाले चौदह सांसदों को सस्पेंड भी कर दिया गया है।
संसद में शीतकालीन सत्र के नौवें दिन गुरुवार की कार्यवाही शुरू होते ही विपक्षी सांसदों ने संसद सुरक्षा चूक के मामले में जमकर हंगामा किया। लोकसभा और राज्यसभा दोनों सदनों में विपक्षी नेताओं ने नारेबाजी की। दिन में कई बार सदन को स्थगित करना पड़ा। इसके बाद लोकसभा से विपक्षी पार्टियों के चौदह सांसदों को पूरे सत्र के लिए सस्पेंड कर दिया गया। इनमें कांग्रेस के टीएन प्रतापन, हिबी ईडन, ज्योतिमानी, राम्या हरिदास, डीन कुरियाकोस, मणिकम टैगोर, एमडी जावेद, वीके श्रीकंदन और बैनी बहनन शामिल है। सस्पेंडेड सांसदों में सीपीआई और डीएमके के दो दो, सीपीआई के एक नेता शामिल है। वहीं राज्यसभा से टीएमसी सांसद डेरेक ओब्रायन को भी बचे हुए सत्र से निलंबित किया गया। दरअसल डेरेक नारेबाजी करते हुए वेल में आ गए थे, जिससे स्पीकर जगदीप धनखड़ नाराज हो गए। उन्होंने डेरेक को सदन से बाहर जाने को कहा और सदन स्थगित कर दी। कार्यवाही दोबारा जब शुरू हुई, निलंबित सदस्य डेरेक फिर से सदन में आ गए और कार्यवाही को फिर स्थगित करना पड़ा। गुरुवार को आज सुबह जब कार्यवाही शुरू हुई तब से हंगामा लगातार होता रहा। जैसे ही लोकसभा स्पीकर ओम बिरला संसद में पहुंचे, विपक्षी सांसदों ने संसद की सुरक्षा को लेकर जमकर हंगामा करना शुरू कर दिया। उन्होंने गृहमंत्री अमित शाह के इस्तीफे की मांग भी की। ओम बिरला ने सभी को शांति बनाए रखने को कहा। उन्होंने कहा कि कल हुई दुर्घटना से सभी चिंतित है। ये घटना दुर्भाग्यपूर्ण थी और इस पर चर्चा की जाएगी। उन्होंने सभी को विश्वास दिलाया कि लोकसभा अध्यक्ष होने के नाते सबकी सुरक्षा की जिम्मेदारी उनकी है। वहीं रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भी लोकसभा में कहा कि सभी ने कल की घटना की निंदा की है। स्पीकर ने मामले का संज्ञान ले लिया है। हमें सतर्क रहना होगा कि हम संसद में दाखिल होने के लिए किसे पास मुहैया करवाते हैं। सांसदों को ध्यान रखना होगा कि ऐसे लोगों को पास न दे जो अराजक माहौल पैदा कर सके। भविष्य में सारी सावधानी बरती जाएगी।